कि ब्रिक के बाद आमने सामने में आपका एक बार फिर स्वागत है आज हमारे साथ हैं जमिता पार्टी की विदायक कामिनी जिंदल जी कामिनी जी बात होगे थी पहली बार विदानसभा में आई है क्या लगता है कैई जो पहली बार विदायक चुनके आएं उनसे जब बात होती तो कहते हैं कि हमें तो बोलने का मोगा नहीं मिलता क्या माहूल क्या है क्या कुछ कड़वड है क्या विदानसभा में देखिये मुझे लगता है लोगों के सोच में थोड़ी सी गड़वड है कुछ इसलिए नहीं बॉल पाते हैं कि उनको पता हैं बोलने क्या। और कुछ इसलिए नहीं बुल पाते हैं क्योंकि उनके उपर तल्वाह लटकी रहती है। डिक्टेटर्शिप चलती है, बिहांड दी कुर्टेन, पार्टी डिक्टेटर शीप… तो मुझे लगते हैं ये जंता के साथ में दोखा है कियो कि जंता ने आपको इन चीज़ों के नहीं बेज आए कि आप मुझ बंकद करके बैठे रहें। फिर तो कोईभी बैठ जाएंगा वहां जाके आपको जिताने के कहा उसमें हमारी तरफ से मेरे पिता जी की तरफ से एक भामाशा के रूप में PPP मौडल के उपर जलनी कासी यूजना के तहट 10 करोड रुपे दिये गए थे 10 करोड रुपे आज के समय में तीन साल पहले दिये गए थे तो तब तो शायद चुनाव की कोई बात नी थी तीन साल पहले वो दिये गए थे और आज भी वो पैसा कहा है नगर परिशद में है या कहा है कोई नहीं जानता से ब्रष्टाचार की भेंट चट चुका है 10 करोड रुपे तो आपके पार्टी ने चुकी पार्टी के अधिक श्मिया उन्होंने दिये पैसे और आपने हिसाब नहीं मांगा नगर परिशद से कि आखिर में 10 करोड रुपे दिये थे जमीन पर नहीं दिखाई दे रहे कहां गए बिलकुल देखिए उसके बाद में जो है वो सीवरिज का प्रोजेक्ट आया और सीवरिज लगातार हो बनने के ये लोग बताते हैं कि तीन सीवरिज प्रोजेक्ट हमारे बहां पर चल रहे हैं लेकिन उसकी भी गती धीमिया ये अपना बता देते हैं कि हमारे पास बजट नहीं है तो हम लगातर ही कहते हैं कि जो आपको दिया गया था या तो आप इस में लें तो कम से कम कहीं तो लगे लेकिन ये उसको भी नहीं बता पा रहे हैं कि कहां पर है क्या है क्या नहीं है क्या करने वाले हैं तो इसकी जानकरी नहीं है इसी के लिए वो जो मैटर है अभी कोट के अंदर सब्जिडिस है तो मुझे आशा है कि वहां से न्याई मिलेगा और कम से कम जो पैसा जंता के लिए लगना चाहिए था वो लगेगा धरादल पे आके करना घर में अभट गोश्णा हो जूकिए लेकिन उसमें आपके और से आपकी परिवार के नाम पर अर क्या उसका भी ही हाल रहा है यह विचुनाव से पहले हुती और इतना बड़ा मेरे ख्याद से सरकार जो है वो रोज भामाशाओं को प्रुस्कृत करती है और खुद भी स्वालमबन के नाम पर और हमा शाहूं से कटोरे ले लेके घूम रही है अभी पैसे दो और जिसने स्वयम ने पैसे दे दे धाइसो करोड रुपे अज सिर्फ वो इसलिए नहीं चालू कर रहे है क्योंकि वहां पर इनके राजनेते के हित तक करा रहे हैं क्या बताते हैं कारण तो पश्ट रूप से नहीं बताते हैं सिर्फ यही है कि कभी IMA के रूप में आगे आजाते हैं अब यह कहते हैं कि PWD जो है वो उसको देखने के लिए सर्वे करने के लिए नहीं तो आप यह मानते हैं कि आज अगर सरकार चाहे और PWD जो उनका ही भाग है वो आए ना उनकी जुरुरत हो सकती है क्या तो आज जंता काना चोड़के इन्होंने अपना हित बना लिए तो क्या सरकार आपसे घबरा गई है आप समझती है नहीं अगर घबरा गई है तो अच्छी बात है आगे और घबराट होने वाली है इसका मैं उनको बिल्कुल नहीं तो आप तो ऐसे बतारी है जैसे घबरा गई है इसलिए इस तरह के जो आपकी ओर से ओफर आए हैं उन कि उस्टार पर द्रफ है जिम्यदारा पार्टी का लगता है कि डिमांड करके चनॉल रणने के बाद सरकार से मांग रही है लेकिन क्या सरकार पर दवाब बनाने की कभी कोशिश होई लगातार आज भी, वो लोग कहीं ना कहीं, किसी ना किसी मंचपर, चाहे धरने के रूप में या कलेक्टर को घ्यापन देने के रूप में, या मुख्या मंतरी जी, सरकार आपके द्वार के समय वहा गई थी, तो लोगों ने अपने पॉस्ट काड्ड साइन करकर करके, हजारो पोस्ट कार्ड मेडम को दिये थे तो जनता अपने हिसाब से लगी हुई है और यह जनता का जनहित का मुद्दा है और मुझे खुशी है कि हम जनता को इतना जागरूख कर पाए कि यहां पर मेडिकल कॉलेज की ज़र रहता है और जनता अज उससे अपना मान कर से अपने परीद कोई विदायक चुल लेती है लगातार तो कहीं उसका खामिया जाना लगातार भगतना पड़ता है हर बार सत्ता पक्ष के साथ विदायक होता नहीं है नहीं देखे ऐसी कुछ सोच हो की मिलब ऐसा कुछ सोच के सोच हो तो मुझे नहीं लगता है क्योंकि विदायक कि या एक जन्प्रतिनीती उसे ही चुना जाता है जो लगता है कि हमारे लिए बात करेगा हमारे लो लिए कुछ लाएगा आगे अगर सरकारों की क्या मंशा है या किस तरीके से काम कर रहे हैं तो वो उनकी सोच है विधायक की नहीं है और जनता की नहीं है जनता साफ दिल से अपने पूरे विवेक से चुनती है अभी आज तक जो चुने गए थे वो पहली बात पढ़े लिके नहीं थे और अगर पक लेकर आए हैं चाहे मेडिकल कॉलेज का है चाहे हम सीवरेज की बात कर रहे हैं बच्चों को शिक्षा देने की बात कर रहे हैं महिलाओं को बराबर का अधिकार देने की बात कर रहे हैं तो हम एक आइडिया तो लेकर आए उनकी आवाज तो हम बने हैं हर बार हम इस पर डि बिलकुल तो क्या अभी महिला आरक्षन की बात आपने छेड़ दी हुँ महिला आरक्षन विदेख का भी पास होना है लीटेश्ट अभी लोग सवा में बिलकुल सुनिया गांदी जी ने भी आवाज उठाए इस सरकार बार-बार कह रही है नरेंद मोदी भी कह रहे हैं कि महि इसले ही उस इंसान को अलग केटेगरी में खड़ा कर देते हैं। लेकिन महीला जब मातरतव की बात आती है तो महीला का एक ऐसा दिल होता है जो हर चीज की पीडा को ज्यादा अच्छे से समझ सकता है अगर आप उसको बाइलोजिकली भी निकाल के देखेंगे तो महीलाएं ज्यादा वह पाई गई हैं कि संवेधन शील होती हैं तो आज ज़ जंता के बारे में सोचती हैं नई इसमें मैं इसलिए जहमत नहीं हूँ क्योंकि महीला दीवस उन्होंने चुना कि हम अपना बजट पेश करेंगे लेकिन हम इसको बहुत अच्छी बात है लेकिन महीला दीवस भी उन्होंने सुच्छ चुना हम आशा रखते थे कि पहली ब तो अगर मैं यह मानू कि महीला हो तो यह से कैसे एक और आप कह रहे हैं कि महीला ज्यादा समवेधन शील हो हैं और आप मुख्यमंत्री को बता रहे हैं कि वह समवेधन हींता का उन्होंने परचे दे दिया ऐसा संभव नहीं है ना कहीं तो मुख्यमंत्री ज्यादा ऐसा आरक्षन एक जन्ता के लिए नासूर सा बनता चा रहा है काफी लोग आ गए हैं जिनके पास आज पैसा नहीं है या बीपिल की कैटेगरी में आने लगे हैं अगर आज उनको भी रोजगाह नहीं मिल रहा है या वह अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हैं तो वह भी डिमांड करते हैं कि हमें भी कुछ दिया जाए तो इसको थोड़ा से रिवाइस करने की ज़ूरत है थोड़ा सा और व्यवस्तित करने की ज़ूरत है और यह होना चाहिए कि थोड़ा से रिवाइस किया जाए और सब को बराबर का कमीनी जी आप रिवाइस के विचारों को मानती हैं कि यह तो मेरे अपने विचार हैं और मैं यह मान कि अगर हमारे पास भी आज कुछ नहीं है तो हमें भी कही ना कहीं से थोड़ा benefit मिलना चाहिए अगर आज आप नौकरियां देखें तो नौकरियों में अगर अगर अज मैं खाली जिनरल की बात नहीं करी हूं बाकी भी है उनको अपने हिस्से का पूरी तरह नहीं बिल पा र हैंसे उनकी economically जो background है उसके हिसाब से उनको आरक्षन दिया जाना है जमीदा फार्टी किसानों की बात उठाती है अभी एक बहुत बड़ा जो बदलाव किसानों के नरिंद मोदी ने घोशना कि कि आने वाले पांस सालों में किसानों की आये को दूगना कर दिया जाएगा और कुछ-कुछ छोटा मोटा प्रयोग आपके पिताजी ने भी कवार को हमके जरिया ऐसा किया था क्या ये नरिंद मोदी की जो गोशना है ये हवाबाजी है या वास्ता में संभव है ऐसा करना देखिए अगर नियत हो तो संभव है बाकी अभी जैसे इन्होंने कहाए भी कुछ हम देंगे इसके लिए मनने का कि मार्केटिंग के जरिया हम किसानों को पूरा नेशनली जोड़ देंगे और उसको सही उपज कहीं भी जा मिलेगी क्या इंस्ट्रूमें जिसके जरिए किसानों के हालातों को बदला जा सकता है देखिए पहले भी पिछले वजट में भी ये बात की गई थी कि मंडियों का हम लोग हमारे राजस्तान के अंदर कि हम मंडियों का उद्योगी करन करेंगे लेकिन अभी तक उसके उपर कोई काम नहीं हुआ है आज किसान आज भी उसी तरह से अपनी फसल लेकर आ रहा है ब डबलुडियों की शर्तों के अंसार किसानों को पेमेंट करने लग जाए तो महंगाई को लेकर आप से इतपुरा विपक्ष बहुत तेजी से चिलाएगा उनकी तो गदी हिल जाएगी ऐसा लगता नहीं है कि ऐसे ट्रैप में फसी हुई सरकार की एक और महंगाई की मार है दूसरी और किसान की पुकार है दोनों के बीच में फसी हुई सरकार है ऐसा लगता नहीं है देखिए मैं यहीं कहूंगी कि आपको स्टैंड तो लेना पड़ेगा अगर अगर आप सच में उपर उठाना चाहते हैं तो आपको स्टैंड लेना ही होगा तो वो हाथ वो काम ज ज्यादा देने की बात है हो भी हम बिल्कुल देंगे क्योंकि महिलाओं को आगे आना चाहिए और बच्चों की शिक्षा है अगर आज इन्होंने बात की कि आदर्श विद्याले बनाएंगे आप जाओं गाओं में जाकर देखें आदर्श विद्याले किसको कहते हैं वो ही जो सरकार कहें वो करें, कामिनी जी कहरी है, उनकी पार्टी की सरकार आई, तो किवल किसानी नहीं महिलाओं को भी ही बहुत मजबूत करेंगी, यह थी हमारे साथ, जमिदारा पार्टी की विराय कुई दाल की नेता, कामिनी जिंदल, अगले हफ्ते फिर मिलेंगे, एक और हस् मंझे फिर में, इंये हाँilot करेंगे, जो स्मय में पईतدي है, जहाँ दाल करेंगे ला चरी विरारे शाय.